हलो फ्रेंट्स वेल्कम बैक टू देसी फ्लेवर कैसे आप सब आशा करते हूं कि आप सभी स्वस्त होंगे फ्रेंट्स आज मैं बनाने जा रही हूं बटर पनीर या फिर हम इसको शाही पनीर भी बोल सकते हैं इसका कलर और टेक्स्चर आप देख सकते हैं बढ़ी आया हुआ इसे बहुत जल्दी जटपट बन जाता है थोड़े से इंग्रेडियंट्स में तो चलिए स्टार्ट करते हैं बटर पनीर को बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए होगा पनीर तो मैंने यहां पे आदा किलो पनीर लिया जिसको मैंने पानी में भिगो कर रखा है आगे क सबसे पहले गरम करेंगे और इसमें मैं अध्रक और लसन जो बड़े बड़े टुक्रों में कट किया हुआ था उसको दो तीन मिनट के लिए अच्छे से फ्राय कर लेंगे ताकि इसमें से कच्छा पन जो है वो निकल जाए चिंजर गालिक को फ्राय करने के बाद सेम पैन म जाए और हम इसको उतनी देर फ्राय करेंगे जब तक ये ट्रांस्पेरेंट या पिंक कलर टाइप करना हो जाए ये अब फ्राय हो चुके है इनको मैं निकाल कर एक प्लेट में रख लेती हूं और सेम पैन में हम एड़ करेंगे टमाटर जिसको मैंने बड़े बड़े टु अच्छे से ठंडा करेंगे ठंडा करने के बाद हमें इसको मिक्सर जार में ग्राइंड करना है पानी हम नहीं डालेंगे चलिए इसको थोड़ा ठंडा करकर हम इसको ग्राइंड कर लेते हैं हमें गरम ग्राइंड कभी भी नहीं करना चाहिए कोई भी मिस हैपन हो सकता है त अच्छे से गरम और एड़ करेंगे तो मिक्स करते हुए बहुत अच्छे से फ्राइब करेंगे देखिए इसको हमें इसको चलाते रहना है दो चार मिनिट हम फ्राइब करने की बाद हम इसमें एड़ करेंगे सॉल्ट सॉल्ट को आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ली रखेगा इसको हम मिक्स कर लेते हैं और हमें इसको अभी कुक करना जब तक की ऑल सेपरेट ना हो जाए इन बिट्वीन हम कुछ मसाले अड़ करेंगे तो यहां पर मैं आड़ कर रही हूं रेड चिली पाउडर चिली को अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ली रखेगा और इसको भी हम मिक्स कर लेते हैं बटर पनीर बनाना बहुत ही एजी है और यह मोस्टली सभी को पसंद आता है खाने में तो जरूर एक बार ट्राय कीजिएगा बटर पनीर में बहुत जादे मसाले नहीं डाले जाते हैं बह होकर रखा था पानी में उसको मैंने की यूप में कट कर लिया है और मैंने इसमें मिक्स कर दिया मैं पनीर को फ्राय करके नहीं डाल रही हूं आपको अगर पसंद है तो पनीर को फ्राय करके भी आप यूज कर सकते हैं मैं डारेक पनीर को कट करके ग्रेवी में मिक्स कर रह तक पनी तूट ना जाय और हलुज जासे ना दिखे तो पनी कोई घोटर ते लिए लिए उसे आड़ी गर्म जुटरिक्ट धीघ्यट से फेर भूंसाल और पूम में देश्ट करनेगे षोनय मशाला यूज है पसले। और इसके बाद हम इसको cover करके cook करेंगे जब तक कि इसमें अच्छा सा एक boil ना आ जाए तो चलिए मैं इसको cover कर देती हूं और एक अच्छा सा boil आने तक हम इसको cook कर लेंगे पांच मिनट हो चुके हैं आप देख सकते हैं इसमें अच्छा सा boil आ चुका है तो चलिए हम इसको check कर लेते हैं यह देखिए ग्रेवी बनकर बिल्कुल ready है और इसको ज़्यादा दिर हम cook करेंगे वन्ना पनीर जो है वो बिल्कुल थोड़ा hard हो जाता है बहुत ज़्यादा cook करने से एंड में हम इसमें डाल रहे हैं बटर मैंने यहाँ पर एक क्यूब डाला है बटर का और इसको भी अच्छे से mix कर लेंगे एंड में हम यहाँ पर डालेंगे आमूल फ्रेश क्रीम यह अगर आपके पास है तो यूज कीजेगा और अगर नहीं है तो skip कीजेगा मैं यहाँ पर आमूल फ्रेश क्रीम यूज कर रही हूँ हाफ कप के करीब डाला है मैंने इसको अच्छे से mix कर लेंगे और ग्यास का flame हम बंद कर देंगे क्रीम डालने के बाद ज़्यादा कुक नी करना है वरना क्रीम फट जाता है और अब हम इसमें एड करेंगे कुछ कटे हुए धनिया पत्ता और बनकर रेड़ी है शाई पनीर तो चलिए हम इसको सर्व कर देते हैं आप देख सकते हैं इसका कलर और टेक्स्चर कितना अच्छा आया हुआ है यह खाने में भी उतना ही टेस्टी बना है आप इसको रोटी पराठा राइस जिसके साथ भी पसंद है उसके साथ गरम गरम इंजॉय कर सकते हैं और यह बनाना बहुत ही इजी है आपने देखा किती जल्दी और जटपट बनकर रेड़ी हुआ है एक बार ज़रूर ट्राइ कीजिगा इस रेसिपी को और फ्रेंज आपको अगर मेरी रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को एंड तक वाच करने के लिए सभी का थैंक्यू सो मच